हेलो गाइस, आप सभी का स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल पे। हम लोग Bihar S T T computer science complete preparation कर रहे हैं। इसके लिए हम लोग पढ़ते हैं सुबह ग्यारह बजे पढ़ते हैं हम लोग टेक्निकल पोर्शन, दोपहर के तीन बजे पढ़ते हैं General Science और रात के आठ बजे पढ़ते हैं हम लोग Current Affair। आप लोग एक काम करें, अगर आप लोग चैनल पर नए हैं तो चैनल सब्सक्राइब कर दें ताकि आपको इस तरह का आपको लेक्चर्स मिलता रहेगा आपको एग्ज़ाम के लिए। तो हम लोग और अगर, अगर इसका आपको चाहिए पीडीएफ तो आपको पहले मेरा टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन करना पड़ेगा, आपको वहाँ इसका पीडीएफ मिल जाएगा। हम लोग आज का स्टार्ट करने पहले क्वेश्चन, कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ जो हम लोग एग्जाम में पूछ सकते हैं उसको देख लेते हैं। आपका डीडीएल क्या होता है? डेटा डिफिनेशन लैंग्वेज। जब भी हम लोग कोई चीज़ बनाते हैं डेटाबेस के अंदर तो मेरा डीडीएल के अंदर आता है। क्रिएट करना पूरा बन रहा है, ड्रॉप करना, ट्रंकेट करना, रीनेम, कल, कमेंट, अल्टर, आपको याद कर लेना है। ये सब याद करना है। डीडीएल के अंदर, डीडीएल के अंदर क्या कमांड आता है याद करना है आपको। डीएमएल के अंदर क्या क्या कमांड आता है आपको वो याद करना है। डीसीएल के अंदर क्या क्या कमांड आता है आपको वो याद करना है। और टीसीएल के अंदर क्या क्या कमांड आता है आपको वो याद करना है। एग्जाम में पूछ देगा सीधे आपका ग्रांट डी वो किसके अंदर आता है, पूछ देता है कमिट रोल बैक किसके अंदर आता है, तो ये सब आपको याद कर लेना है। उसके अलावा थोड़ा बहुत याद करना है आपको रिलेशनल अलजेब्रा के बारे में। सिलेक्ट है, प्रोजेक्ट है, यूनियन है, set difference, Cartesian project, join, rename, ये सब थोड़ा बहुत देख लेना आपको, बस ज़्यादा नहीं। तो आज का क्वेश्चन देखते हैं पहले। Architecture of database can be viewed as, हम लोग आर्किटेक्चर को कितने तरह का दे सकते हैं? Option number A two levels में, B four level, C three level या फिर डी वन लेवल। आपको जो बनते हैं डेटाबेस वो बेसिकली तीन पार्ट में डिवाइड होता है, तो इसका हो जाएगा आपको option number C three level, ठीक है, इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। अब देखते हैं हम लोग question number thirty two, levels of architecture of database is are. आपका जो लेवल होता है आर्किटेक्चर में तो वो क्या क्या होता है? Option number A view level होता है, B logical level, C physical level या फिर डी ऑल ऑफ डीज। इसका सिंपल से हो जाएगा आपको डी ऑल ऑफ डीज, क्योंकि आपको व्यू लेवल भी होता है, फिजिकल भी होता है, आपका लॉजिकल भी होता है। अब देखते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर तैंतीस, in the architecture of database system external level is the. अगर आप बात करते हैं तीन लेवल होता है तो तीनों लेवल में आपका जो होता है एक्सटर्नल लेवल उसको हम लोग क्या कहते हैं? Option number A physical level, B logical level, C conceptual level या फिर डी व्यू लेवल। आपका जो होता है एक्सटर्नल लेवल उसको हम लोग कहते हैं व्यू लेवल। इसका आपको हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। अब देखते हैं थर्टी फोर नंबर देखते हैं हम लोग। The database schema is written in, आपका जो डेटाबेस का स्कीमा होता है वो किसके अंदर लिखा गया होता है? Option number A D M L, B D D L, C T C L या फिर डी डी सी एल। देखिए जब हम लोग स्कीमा बनाते हैं डेटाबेस का, मैं उसको हम लोग क्रिएट कर रहे हैं, और जब क्रिएट करने का काम किसका है? डेटा डेफिनेशन लैंग्वेज का काम है, कोई चीज़ को क्रिएट करने का। इसका आपको हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा।
अब आगे बढ़ देखते हैं हम लोग थोड़ा बहुत जनरलाइजेशन क्या होता है। इसको आप वीडियो को रोक के आप पढ़ लें, पढ़ लीजिएगा अच्छे से, आपका ये होता क्या है। हमको बताना ये है कि आपका जो जनरलाइजेशन होता है वो एक तरह का प्रोसेस है जो क्या करता है, जो एक एंटिटी के प्रॉपर्टीज़ को एक्सट्रैक्ट करके आपको कहीं और भेज देता है। एक ये चीज़, और दूसरा ये बॉटम अप अप्रोच है। ये क्या है आपका, एक तरह का बॉटम अप अप्रोच है। वो नीचे के प्रॉपर्टीज़ को, मतलब जो फैकल्टी की प्रॉपर्टीज़ है, जो स्टूडेंट की प्रॉपर्टीज़ है, उस दोनों को एक्सट्रैक्ट करके पर्सन के प्रॉपर्टीज में डाल देता है। तो ये आपको याद रखना है, आपको जो होता है जनरलाइजेशन वो एक तरह का बॉटम अप्रोच है। उसको जस्ट उल्टा यहाँ पे आते हैं हम लोग, देखते हैं स्पेशलाइजेशन कहते हैं। तो ये क्या होता है, ये आपका होता है टॉप डाउन अप्रोच। ये आपको याद रखना है, सेम काम है, लेकिन एक होता है बॉटम अप, एक होता है आपका टॉप डाउन होता है। देखिए आपका एम्प्लॉय है तो इसका जो प्रॉपर्टी है उसको निकाल के टेस्टर में डाल दिया और डेवलपर में डाल दिया, तो ये इसका टॉप डाउन है, आपको ये भी याद रखना है। अब थोड़ा देखते हैं हम लोग ई आर क्या होता है, ई आर मॉडल क्या होता है। ठीक है, हमें क्या लिखा हुआ है, ई आर मतलब सिंपल होता है कि होता है एंटिटी, एक होता है रिलेशन। एंटिटी क्या होता है, जो चीज़ रियल लाइफ में एग्जिस्ट करता है, जैसे कि स्टूडेंट, आपका कॉलेज, आपका हो गया जो रियल लाइफ एग्जिस्ट करता है, जैसे कि आपका ट्री हो गया, आपका कार्स हो गया, आपको जो चीज़ रियल लाइफ में है वो सब आपको एंटिटी है। और आपका जो उसको डिफाइन करता है ना उस प्रॉपर्टीज़ को, वो इसका एट्रीब्यूट होता है। जैसे कि आपका स्टूडेंट है तो इसका नाम होगा, इसका आईडी होगा, इसका एड्रेस होगा, तो ये सब क्या है, ये सब इसका एट्रीब्यूट है यार, जो इसको डिफाइन कर रहा है, स्टूडेंट प्रॉपर्टी बता रहा है। एग्जाम में क्या पूछता है आपको, देखिए ये पूछता है आपका जो रेक्टेंगल है उसको क्या, वो आपको क्या सिग्निफाई करता है, आपका जो इलिप्स है वो क्या आपको दिखाता है, आपका डायमंड से क्या पता चलता है। याद रखना है आपका डायमंड रिलेशन है, आपका इलिप्स है वो, वो आपका एट्रीब्यूट बताएगा, आपका जो एंटिटी है वो बताएगा, एंटिटी सेट बताएगा, आपका डबल इलिप्स होता है, डैश होता है, ये सब आपको थोड़ा देख लेना है सब, ठीक है। अब आगे बढ़, आगे बढ़ देखते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर थर्टी फाइव देखते हैं आज का, मैच द फॉलोइंग. आपका लॉजिकल लेवल किससे चलेगा और व्यू लेवल और फिजिकल लेवल तीनों को मैच करना है। अगर आप तीनों को मैच करेंगे ना तो आपको जो आएगा लॉजिकल लेवल, वो क्या होता है आपका लॉजिकल लेवल तो आपको होता है कंसेप्चुअल लेवल, मतलब वन का टू हो गया, और टू क्या हो गया वो व्यू लेवल हो गया आपका एक्सटर्नल लेवल, और आपका फिजिकल लेवल हो गया आपका इंटरनल लेवल, तो आपका इसका हो जाएगा बी हो जाएगा सिंपल, थर्टी फाइव हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर बी। अब देखते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर थर्टी सिक्स देखते हैं हम लोग, which approach related with generalisation. आपका जो होता है जनरलाइजेशन वो कौन सा अप्रोच होता है, मैंने अभी अब मैंने आपको अभी दिखाया था, वो एक तरह का बॉटम अप्रोच है, मतलब वो लेते हैं और देते हैं। इसमें चार ऑप्शन है, top down, bottom up, relation between entity और नन ऑफ these. इसका आपको हो जाएगा सिंपल से बॉटम अप्रोच हो जाएगा इसका, इसका मैं बी मार टिक मार देता हूँ। अब देखते हैं question number thirty seven, which approach related with specialisation. Option number A top down, B bottom up, C relation entity, D none of these. मैंने आपको दिखाया है आपको, आपका जो होता है स्पेशलाइजेशन होता है वो तरह का टॉप डाउन अप्रोच है, मतलब कुछ ऊपर प्रॉपर्टी लेता है और नीचे में डाल लेता है। इसका आपको हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। अब देखते हैं हम लोग थर्टी एट नंबर देखते हैं हम लोग। Dash join are the SQL server default. आपका जो एसक्यूएल सर्वर होता है उसमें बाय डिफ़ॉल्ट हम लोग कौन सा ज्वाइन यूज करते हैं, मतलब अगर कोई ज्वाइन यूज ना करे तो वो आपका रहेगा ही रहेगा। Option number A outer join, B inner join, C full join या फिर D none of the mention. अगर हम लोग कुछ चीज़ डिफाइन नहीं करें कौन सा ज्वाइन यूज़ कर रहे हैं एसक्यूएल सर्वर के अंदर, तो आपका बाय डिफ़ॉल्ट आउटर ज्वाइन रहता है। इसका आपको हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। अब देखते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर थर्टी नाइन देखते हैं। In an E R diagram attribute are represent by. आपका ई आर डायग्राम में जो आपका एट्रीब्यूट होता है वो किससे रिप्रेजेंट करते हैं हम लोग? Option number A rectangle, B square, C ellipse, D triangle. देखिए इसका क्या हो जाएगा, इसका आपको हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। मतलब क्या है, आपका जो इलिप्स होता है ना, इलिप्स आपको क्या है वो आपका एट्रीब्यूट को डिफाइन करता है। इसका आपको हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। अब देखते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर फोर्टी देखते हैं। An entity set that does not have sufficient attribute to form a primary key. ऐसा एट्रीब्यूट जिसके अंदर, जिसके पास सफिशिएंट एट्रीब्यूट नहीं होता है प्राइमरी की के लिए, उसको हम क्या कहते हैं? Option number A strong entity set, option number B weak entity set, option number C simple entity set, option number D primary entity set. आपका जो एट्रीब्यूट होता है ना, एट्रीब्यूट के अंदर ही वो एक प्राइमरी की होता है, लेकिन आपका एक ऐसा एंटिटी जिसके अंदर प्राइमरी की ही नहीं है, उसको हम लोग क्या कहेंगे? उसको हम लोग कहेंगे सिंपल है वीक एंटिटी सेट। आपका जो एंटिटी बना हुआ है वो बहुत कमज़ोर है। अब देखते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर फोर्टी वन देखते हैं। A D B M S query language is design to. आपका जो D B M S query language है वो डिज़ाइन किस तरह किया जाता है? Option number A support end user who use English like command. Option number B support in development of complex application software. Option number C specify the structure of the database. Option number D all of the above. अगर हम पूरा पढ़ेंगे तो इसका हो जाएगा आपको ऑल ऑफ द अबव, क्योंकि आपको जो क्यूरी लैंग्वेज होता है वो आपको सपोर्ट करता है उसके लिए जिसको आपको इंग्लिश कमांड आपको आता है। उसके अलावा ये सपोर्ट करता है आपको कम्प्लेक्स एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर को, और उसके अलावा ये करता है specify the structure of database को। इसका आपको हो जाएगा ऑल ऑफ द अबव हो जाएगा। अब देखते हैं question number forty two. Dash is defined as the property of DBMS that helps you to change the database schema at one level without changing the schema at the next higher level. देखिए आपका जो क्वेश्चन है ना, ये कह रहा है कि डेटाबेस स्कीमा में होता है लेवल होता है। कह रहा है कि अगर आप एक लेवल चेंज करें तो आपको दूसरा लेवल में कोई फ़र्क नहीं पड़े। हम लोग इसको क्या कहते हैं? Option number A data independence, option number B referential integrity, option number C logical independence, या फिर ऑप्शन नंबर डी स्कीमा।
अगर ऐसा प्रॉपर्टी DBMS का अगर आप वन लेवल में चेंज करेंगे किसी चीज़ को तो आपको सेकंड लेवल में कोई फ़र्क नहीं होगा, उसको हम कहेंगे डेटा इंडिपेंडेंस कहेंगे। इसका आपको हो जाएगा फोर्टी टू का ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। अब देखते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर फोर्टी थ्री देखते हैं। In SQL which command is use to add column integrity constraint to table. ऐसा कौन सा कमांड है जिसकी हेल्प से हम लोग कॉलम को ऐड कर सकते हैं? Option number A add column, option number B insert column, option number C modify column, या फिर option number D alter column. देखिए अगर हमको ऐड करना है कॉलम को तो उसके लिए आप बेस्ट रहेगा अल्टर टेबल। हमको ऐड भी कर सकते हैं इससे और हम लोग कॉलम को डिलीट भी कर सकते हैं इससे, तो दोनों का दोनों हो जाएगा आपको option number D alter table हो जाएगा, ठीक है। अब देखते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर फोर्टी फोर देखते हैं। A dash is a soft is stored procedure in database which automatically invokes whenever a special event in the database occur. क्या कह रहा है आपको, ऐसा क्या होता है जो आपको एक प्रोसीड्योर होता है, एक प्रोसीड्योर होता है जो कि डेटाबेस में तभी आपको स्टार्ट होगा जब उससे पहले कोई स्पेशल इवेंट आपका स्टार्ट होगा। मतलब कि वो आपको सेव रहता है जब तक आपको दूसरा इवेंट स्टार्ट नहीं होगा, आपका वो इवेंट स्टार्ट नहीं होगा। तो वो क्या होता है? Option number A trigger, option number B server, option number C integrity, option number D redundancy. इसका आपको जो ऑप्शन नंबर ट्रिगर, देखिए जिस तरह बंदूक में ट्रिगर होता है, जब तक हम लोग ट्रिगर नहीं दबाएंगे हम लोग गोली नहीं निकलेगा। उसी तरह के इसके अंदर होता है कि जब तक हम लोग ट्रिगर यूज़ नहीं करेंगे तो उसके अंदर जो बैकएंड में चल रहा है अंदर का प्रोसेस वो आपको स्टार्ट ही नहीं होगा। तो ये सिंपल सी है। अब देखते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर फोर्टी फाइव देखते हैं। Which one you choose for normalization. आप इन सब में से नॉर्मलाइजेशन के लिए क्या चुनेंगे? Option number A organizing the data in database, option number B decomposing to eliminate data redundancy, option number C avoid insertion anomaly, update anomaly और delete anomaly, option number D all of these. देखिए इसका आपको जो option number D all of these हो जाएगा। क्यों होगा? क्योंकि आपका जो होता है नॉर्मलाइजेशन उसका काम क्या है, पहले उसका काम क्या है ऑर्गेनाइज करना डेटा को डेटाबेस के अंदर, ऑप्शन जो ऑप्शन नंबर ए इसका काम है। बी क्या है, इसका काम ये भी है कि जो अगर आपका जो आप डेटाबेस के अंदर आपका रिडंडेंसी प्रोड्यूस हो रहा है उसको एलिमिनेट करना। इसका काम ये भी है अगर आपके इंसर्शन में प्रॉब्लम है, अपडेट में प्रॉब्लम है, डिलीशन में कुछ एनोमली आ रहा है तो उसको भी हैंडल करना। तो इस आपका सब इसका काम है। इसका आपको जो ऑप्शन नंबर डी। अब देखते हैं हम लोग forty six number, in the dash normal form a composite attribute is converted to individual attribute. ऐसा कौन सा आपको नॉर्मल फॉर्म में, आपको पता है नॉर्मलाइजेशन वन एन एफ होता है, टू एन एफ होता है, थ्री एन एफ होता है, फोर एन एफ होता है, बी सी एन एफ होता है। इसमें बोल रहा है ऐसा कौन सा नॉर्मल फॉर्म है जो कि आपको एक कंपोजिट एट्रीब्यूट, आपका जो कंपोजिट एट्रीब्यूट रहेगा उसको इस क्या करता है इंडिविजुअल एट्रीब्यूट में चेंज कर देता है। Option number A first, option number B second, Option number C third, option number D fourth. आपका जो वन एन एफ होता है ना, उसका काम ये है कि वो सब चीज़ को वन एन एफ अंदर क्या होता है ना, एटॉमिसिटी कॉन्सेप्ट यूज करते हैं। एटॉमिसिटी में क्या होता है, आपको इतना एट्रीब्यूट होता है ना, वो आपको एक ही रहेगा, याद रखना आपको एक ही रहेगा। इसका वो हो जाएगा forty six, option number A हो जाएगा। अब देखते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर फोर्टी सेवन देखते हैं हम लोग। Table in two N F, मतलब सेकंड ऑर्डर फॉर्म में टेबल जो होता है वो क्या होता है। Option number A eliminate all hidden dependencies, option number B eliminate the possibility of a insertion anomaly, option number C have a composite key, option number D have all non key field depend on the whole primary key. देखिए अगर कोई आपका टेबल आपका बना हुआ है वो आपका टू एन एफ में है, इसका मतलब कि वो जितना भी उसके अंदर हिडन डिपेंडेंसीज रहेगा वो उसको एलिमिनेट कर देगा। इसका याद रख, फोर्टी वन हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, वो अपने अंदर का सारा हिडन डिपेंडेंसीज को वो आपको रिमूव कर देगा। अब देखते हैं forty eight number, which forms are based on concept of functional dependencies. इन सब में से कौन सा आपको फंक्शनल डिपेंडेंसीज पे आपको बेस्ड है। Option number A one N F, option number B two N F, option number C three N F या option number D four N F. देखिए इसका आपको हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, आपको जो फोर एन एफ होता है ना वो आपको फंक्शनल डिपेंडेंसीज पे आपको डिपेंड करता है। इसका आपको हो जाएगा ऑप्शन नंबर फोर्टी एट का ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। अब देखते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर फोर्टी नाइन देखते हैं। A dash consist of sequence of query and और update statement. Option number A transaction, option number B commit, option number C roll back, option number D flashback. देखिए आपका हम कहेंगे सीक्वेंस ऑफ जो क्यूरी होता है ना उसको हम कह-, कहते हैं ट्रांजैक्शन। इसका आपको एक ऑप्शन नंबर है जो आपको सीक्वेंस ऑफ क्यूरी होता है या फिर सीक्वेंस ऑफ क्यूरी जिसे हम अपडेट करते हैं उसको हम ट्रांजैक्शन कहते हैं। जितना हम लोग यूज़ कर रहे हैं, मान लीजिए कितना निकाल रहे हैं, कितना उस अपडेट हो रहा है। जैसे कि मान लीजिए हमने बैंक में जाते पैसा निकालते हैं एटीएम से, तो अपने आप मेरा अकाउंट में शो करता है कि वो निकल गया मेरा, तो उसको हम लोग कहते हैं ट्रांजैक्शन कहते हैं। अब देखते हैं फिफ्टी नंबर देखते हैं। Dash ensure that the data insertion, updating and other process have to be perform in such a way that data integrity is not affect. आपको इसमें जैसे कौन से प्रोसेस है जिसके अंदर अपडेट करेंगे या फिर आप कुछ इंसर्ट करेंगे तो ये सारा काम करने से आपका जो डेटा इंटीग्रिटी में कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, उसको हम क्या कहते हैं। Option number A integrity constant, option number B atomicity, option number C durability, option number D isolation. देखिए इसको हम लोग कहते हैं इंटीग्रिटी कांस्टेंट। अगर आप कोई चीज़ चेंज कर रहे हैं, अपडेट कर रहे हैं, डेटा को इंसर्ट कर रहे हैं, तो अगर ऐसे करने से आपका डेटा में कोई इफेक्ट नहीं पड़ता इंटीग्रिटी में, तो हम लोग कहते हैं उसको इंटीग्रिटी कांस्टेंट कहते हैं। पचास का वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। अब देखते हैं fifty one number. If E one and E two are relational algebra expression, then which of the following is not a relational algebra expression?
अगर क्या है कि आपको ई वन और ई टू है, जब आपका अलजेब्रा एक्सप्रेशन है तो इन सब में से कौन सा आपका जो रियल में आपका अलजेब्रा एक्सप्रेशन नहीं है। देखिए ऑप्शन नंबर ए क्या है E one union E two, option number B क्या है E one divide E two, option number C क्या है E one minus E two, option number D क्या है E one into E two. देखिए आपको ई वन आपका पहला ऑप्शन नंबर क्या है ई वन, आपका यूनियन जो होता है वो होता है आपका ई वन, आपका डिफरेंस भी होता है और आपका कार्टेशियन प्रोडक्ट भी होता है, लेकिन आपका डिवाइड नहीं होता है, जो नहीं होता है आपको हो जाएगा बी, आपका ये नहीं होता है, ठीक है। अब देखते हैं पचास number, which of the following is not the valid unary operation in the relational algebra. Unary मतलब क्या होता है, जो आपको सिंगल इनपुट लेता है। आपका कौन सा इसमें ऑपरेशन है जो आपका यूनरी ऑपरेशन नहीं है, आप वो कह सकते हो आपका ऑपरेशन ही नहीं है। ऑप्शन नंबर A select, option number B project, option number C average, option number D rename. आपका जो एवरेज होता है वो कोई तरह का प्रोजेक्ट ही नहीं होता है वो आपका, ठीक है, वो आपका ऑपरेशन ही नहीं होता है। आपका सिलेक्ट ऑपरेशन होता है, प्रोजेक्ट भी होता है, आपका रीनेम भी होता है, पर आपका एवरेज नहीं होता है। और एवरेज होता भी है तो आपको आपका यूनिटी ऑपरेशन नहीं है, पहले हो गया आपका होता ही नहीं है आपको, मैं ये याद रखना है अब इसको। सिलेक्ट होता है, प्रोजेक्ट होता है, रीनेम होता है। अब देखते हैं क्वेश्चन नंबर हम लोग फिफ्टी थ्री देखते हैं हम लोग। The dash provide a set of operation that take one or more relation as input and return input relation as an output. इसमें जो कौन सा आपका ऑपरेशन है जो आप क्या करता है, जो आपको एक, एक से ज़्यादा रिलेशन इनपुट लेता है और आपको रिटर्न करता है, आउटपुट करता है। ऑप्शन नंबर है सिस्टमेटिक आपका semantic representation, option number B relational algebra, option number C schema diagram, option number D relation flow. इसका आपको जो option number B relation algebra हो जाएगा, ठीक है। ये क्या होता है आपको, ये आपको इनपुट लेता है, फिर इनपुट लेने के बाद कुछ ना कुछ आपको आउटपुट निकाल देता है। अब देखते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर फिफ्टी फोर देखते हैं हम लोग। फिफ्टी फोर क्या कह रहा है मेरा, which one of the following is use to define the structure of relation, deleting relations and relation schema. इन सब में से कौन है जो आपको रिलेशन को डिफाइन करता है, रिलेशन को बनाता है। Option number A D M L data manipulation language, option number B D D L data definition language, option number C query, option number D relational schema. देखिए आपको एग्जाम में फुल फॉर्म पूछता है डी एम एल का, डी डी एल का, टी सी एल का, तो आप लोग एक काम करें फुल फॉर्म याद याद कर लें इसका, ठीक है। तो क्वेश्चन क्या कह रहा है आपको इन सब में कौन सा है जो आपको डिफाइन करता है, और डिफाइन करने का काम किसका है, मैंने आपको पहले बताया वो आपका डी डी एल का है, डेटा डेफिनेशन लैंग्वेज। इसी काम में डिफाइन करना किसी भी स्ट्रक्चर के अंदर, डेटाबेस के अंदर स्ट्रक्चर को, स्कीमा को, ठीक है। अब देखते हैं क्वेश्चन नंबर फिफ्टी फाइव देखते हैं हम लोग। Create table employee name varchar I D integer, what type of statement is this. हम लोग टेबल को बना रहे हैं, क्रिएट कर रहे हैं, तो वो सब में से किसका एग्जाम्पल है, option number A D M L का, बी डी डी एल का, सी व्यू का, एफ डी इंटीग्रिटी कांस्टेंट का। अगर पता है सिंपल सा क्वेश्चन है, अगर आप कुछ क्रिएट कर रहे हैं तो एग्जाम्पल किसका है, डी डी एल का एग्जाम्पल है। क्रिएट करना, आपको ड्रॉप करना, ट्रंकेट, रीनेम, अल रीनेम, सब डी डी एल का आपको होता है। ऑप्शन नंबर इसका हो जाएगा बी।
आप देखते हैं क्वेश्चन नंबर फिफ्टी सिक्स देखते हैं हम लोग। The basic data type character in is a dash length character and varchar is dash length character. आपको जिस तरह सी लैंग्वेज होता है, सी प्लस प्लस होता है, जावा होता है, सब में आपको जो होता है आपका, सब में आपका इंट आपको हो गया, फ्लोट हो गया, वो सबका डेटा टाइप में कुछ ना कुछ कैरेक्टर रहता है। उसी तरह आपको डेटाबेस के अंदर भी कैरेक्टर रहता है। तो आपको, आपको जो होता है कैरेक्टर उसका और वैरचार कितना होता है। ऑप्शन नंबर ए फिक्स और equal, option number B equal variable, option number C fix variable, option number D variable equal. देखिए इसका आपको जो ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। आपको जो आपको ये होता है ना चार, ये आपका फिक्स होता है, ये आप चेंज नहीं कर सकते हैं। लेकिन आपको होता है ना वैरचार, ये आपका वेरिएबल है, इसको आप चेंज कर सकते हैं। इसका आपको ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। अब देखते हैं क्वेश्चन नंबर फिफ्टी सेवन देखते हैं। Relational algebra is a dash query language that takes two relation as an input produces and another relation as an output of the query. इन समझ क्या है आपका रिलेशनल अलजेब्रा क्या है आपका, कैसे लैंग्वेज है? Option number A relational language है, option number B structure language है, option number C procedural language है, option number D fundamental language है। इसका आपको हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। आपको जो होता है रिलेशनल अलजेब्रा वो एक तरीके का प्रोसीड्यूरल लैंग्वेज है। आपको पहले मैंने करा चुका क्वेश्चन है इसको। इसका आपको ऑप्शन नंबर सी। अब देखते हैं fifty eight number, which of the following is a statement is is the fundamental operation in relational algebra. इन सब में से कौन है जो आपका फंडामेंटल ऑपरेशन है रिलेशनल अलजेब्रा के अंदर? Option number A set intersection, option number B natural join, option number C assignment, option number D none of these. Fifty eight का हो जाएगा आपको option number C assignment. Assignment आपका नहीं होता है ऐसा, आपका सेट इंटरसेक्शन होता है, नेचुरल जॉइन भी होता है, लेकिन आपका असाइनमेंट नहीं होता है। तो क्वेश्चन यहाँ पे नॉट लिखना मैं भूल गया यहाँ पे, ये आपका नहीं होता है, ठीक है, इज नॉट होगा यहाँ पे, is not a fundamental operation. अब देखते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर फिफ्टी नाइन देखते हैं हम लोग। Which of the following is use to denote selection operation in relation algebra. आपको जो सिलेक्ट करते हैं हम लोग तो वो किससे हम लोग डिफाइन करते हैं? प्रोजेक्ट करते हैं पाई से, और बताना है आपको सिलेक्ट किससे करते हैं। Option number A pi, option number B sigma, option number C lambda, option number C D omega. आपका होता है सिलेक्शन प्रोजेक्शन। तो इसमें क्या पूछ रहा है, इसमें पूछ रहा है आपको सिलेक्शन क्या पूछ रहा है, तो सिलेक्शन करते हैं हम लोग सिग्मा से और प्रोजेक्शन करते हैं हम लोग पाई से। हम लोग यूज करेंगे प्रोजेक्शन को, प्रोजेक्शन को हम लोग पाई लिखते हैं ऐसे करके, और जो आपको सिग्मा होता है उसको हम लोग ऐसे लिखते हैं, सिलेक्ट करने काम आता है। इसका आपको ऑप्शन नंबर बी। अब देखते हैं ला, लास्ट क्वेश्चन आज का। Which is a join condition contains an equality operator. इन सब में से कौन सा ज्वाइन ऑपरेशन है जो आपका इक्वलिटी ऑपरेटर को डिफाइन करता है? Option number A equi join, B Cartesian, C natural या फिर डी लेफ्ट। इसका आपको ऑप्शन नंबर इक्वी ज्वाइन। आपका इक्वी ज्वाइन क्या करता है, वो कंटेन करता है आपको इक्वलिटी ऑपरेटर को। आज मेरा वीडियो खत्म होता है। मेरा वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, इस पर कमेंट जरूर से करें आपको क्या अच्छा लगा क्या ख़राब लगा। उसके अलावा अगर आपको पीडीएफ चाहिए तो पीडीएफ मिलेगा आपको मेरे टेलीग्राम ग्रुप में, आपको वो ज्वाइन करना पड़ेगा। Thank you very much.